हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS tutorial पर स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे jcert 6 क्लास का हिंदी chapter 7 का क्वेश्चन आंसर। chapter 7 का नाम है दोहे। क्लियर है? तो वीडियो के साथ बने रहिए और कहीं पर दिक्कत होगी तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर। निम्नांकित प्रश्नों के उत्तर लिखें। क्लियर है? पहला नंबर देखिए, माला फेरत जुग भया मिटा न मन का फेर, कर का मन का छाड़ी के मन का मटका फेर। क्लियर है? तो इसका हम लोग को देखिए, इस दोहे का भाव स्पष्ट करें, इसका अर्थ लिखना है, इसका क्या मतलब होता है। क्लियर है? तो देखिए उत्तर, प्रस्तुत दोहे का तात्पर्य यह है कि ईश्वर की प्राप्ति के लिए उनके नाम की माला फेरते फेरते युग बीत जाते हैं, किंतु मन में व्याप्त इच्छा, लालसा, अभिलाषा, माया, मोह आदि समाप्त नहीं होते। ऐसे ईश्वर का नाम लेने से क्या लाभ? उचित तो यह है कि अपने मन में व्याप्त विकारों को दूर करने का प्रयास किया जाए। क्लियर है? तो इसे नोट कर लीजिए। फिर हम लोग देखेंगे सेकेंड नंबर का क्वेश्चन आंसर। सेकेंड नंबर का क्वेश्चन है, देखिए, कवि वृंद के अनुसार भले बुरे की पहचान कब होती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, कवि वृंद के अनुसार भले बुरे की पहचान समय आने पर उनके कार्यों से होती है। क्लियर है? इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए 3 नंबर, रहीम ने अपने दोहे में ऐसा क्यों कहा है कि किसी से कुछ नहीं मांगना चाहिए? क्लियर है? तो इसका उत्तर लिखिए, रहीम के अनुसार व्यक्ति को किसी से कुछ नहीं मांगना चाहिए, क्योंकि मांगने से व्यक्ति की इज्जत, आदर और स्नेह समाप्त हो जाते हैं। क्लियर है? तो इसे नोट कर लीजिए। फिर हम लोग देखेंगे 4 नंबर। 4 नंबर का क्वेश्चन है, कबीर ने ऐसा क्यों कहा है कि किसी भी चीज को तुच्छ नहीं समझना चाहिए? क्लियर है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, किसी भी चीज को तुच्छ नहीं समझना चाहिए। कबीर ने ऐसा इसलिए कहा है कि पांव के नीचे पड़ा तिनका भी यदि उड़कर आंखों में पड़ जाए तो अत्यंत पीड़ादायक प्रतीत होता है। क्लियर है? तो इसे नोट कर लीजिए। फिर देखेंगे हम लोग 5 नंबर। 5 नंबर का क्वेश्चन है, रहीम ने दीपक और कपूत को एक जैसा क्यों बताया है? क्लियर है? रहीम ने दीपक और कपूत को एक जैसा क्यों बताया है? तो इसका आंसर हो जाएगा, रहीम ने दीपक और कपूत को एक जैसा कहा है क्योंकि दोनों आरंभ में तो उजाला करते हैं किंतु बढ़ने के साथ साथ अंधेरा करने लगते हैं। क्लियर है? तो इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए सिक्स नंबर। सिक्स नंबर देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप मेरे चैनल को HDS tutorial को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बगल में जो घंटी का बटन है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन चली जाए। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करें ताकि वह भी अच्छी तरीके से नोट बना सके। क्लियर है? तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं हम सिक्स नंबर की ओर। देखिए सिक्स नंबर, सदैव सहायक सबल के को ना निबल सहाय, पवन जगावत आग को दीपही देत बुझाए। क्लियर है? तो देखिए इस दोहे का भाव स्पष्ट करें, इस पंक्ति का क्या अर्थ है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, प्रस्तुत पंक्तियों का भाव यह है कि शक्तिशाली व्यक्ति की सभी सहायता करना चाहते हैं जबकि शक्तिहीन की सहायता कोई नहीं करना चाहता। ठीक उसी प्रकार जैसे हवा भी शक्तिशाली आग को तो तीव्र करता है किंतु अपेक्षाकृत शक्तिहीन दीपक को अपने झोंके से बुझा देता है। क्लियर है? तो इसे नोट कर लीजिए। ये था हमारा इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन। तो आज हम लोग jcert 6 क्लास का chapter 7 का क्वेश्चन कंप्लीट किया। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you for watching my video.